तो भाई स्मैकडाउन में roman reigns और रॉक के फेस ऑफ के बाद में चीजें जिस तरीके से सोशल मीडिया पर चली, hashtag we want Cody, we want Rocky, justice for Cody, और रॉक के ऊपर जिस तरीके से फैंस टर्न कर गए, बातें ये चल रही थी कि ये WWE की स्टोरी लाइन का पार्ट है, बट जिस तरीके से रॉक को बू मिली ये WWE ने नहीं सोचा था। और आज की मंडे नाइट रॉ देखकर तो भाई सच में ऐसा लग रहा है कि WWE यही चाह रही थी क्या, क्योंकि भाई आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर कहीं से भी किसी भी जगह पर जो सोशल मीडिया पर चल रहा है उसको छुपाने की कोशिश नहीं की गई। इनफैक्ट फैंस के हाथ में जो बैनर्स थे उसको WWE क्लियरली दिखा रही थी। आमतौर पर WWE ऐसा करती नहीं है। इसके अलावा रॉकी सक्स के जो चैंट्स लग रहे थे उसको भी म्यूट नहीं किया WWE ने। वहीं पर कमेंट्री में बैठे हुए माइकल कोल और पैट मैकेफी भी इस चीज़ का जिक्र कर रहे थे। तो यार इन चीज़ों को देखकर लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये WWE के प्लान्स हैं। बट इन सब चीज़ों में एक चीज़ बहुत अच्छी हो रही है कि WWE को roman reigns के बाद उनका नेक्स्ट फेस मिल चुका है जो कि Cody Rhodes होने वाले हैं। इसके अलावा भाई Cody Rhodes और शिंस्के नाकामुरा का जो बुल रोप मैच था वहां पर Cody Rhodes जीत गए थे उस मैच को, बट लास्ट में Drew McIntyre ने आकर Cody Rhodes के ऊपर अटैक कर दिया। रॉ के ऑफ एयर होने के बाद एक वीडियो रिलीज करी गई WWE की तरफ से जहां पर Drew McIntyre और नाकामुरा दोनों ही अटैक कर रहे थे Cody Rhodes के ऊपर, जिसके बाद में सैमी ज़ेन Cody Rhodes को बचाने के लिए आते हैं एंड Drew McIntyre और शिंस्के नाकामुरा को वहां से निकलना पड़ता है। तो यहाँ से यार मुझे ऐसा लग रहा है कि Elimination Chamber के लिए Cody Rhodes और Drew McIntyre का मैच WWE ऑफिशियल कर सकती है अगले हफ्ते, और जो भी उस मैच को जीतेगा वो रेसलमेनिया के नाइट फर्स्ट में सेथ रॉलिंस को वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए चैलेंज करेगा। तो बस यार यही कुछ है आज की इस वीडियो के अंदर। वीडियो अगर तुम लोग को अच्छी लगी हो तो WWE की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना।